डिजिटल इंडिया प्रचारत ने नगरपाली का कार्याले में अधिकारियों वो करमचार्य को डिजिटल इंडिया के प्रति जाग रूप गिया Digital India Team ने नुकर्णाट को वो गीत संगीत के माध्यम से लोगों को Digital India का पाठ पढ़ाया इसके साथ ही कारेक्रम में मौजूर लोगों को सार्वशनिक सेवा केंदर के बारे में जानकारी थी Digital India का संदेश लेको सुचना एवं परसारन मंत्राली के परचार रत्यात्रा घ्रोंडा पहुंची जहां Digital India Team ने नगरपाली का अधिकार्यों पार्शतो वो करमचार्यों को Digital India के तहत मिलने वाली स्विधाओं के बारे में जानकारी थी टीम कॉर्डिनेटर करन ट्रेसिंग ने बताया कि सरकार जगा जगाहपर डिजिटल सेवा केंदर का निर्मान कर रही है इन डिजिटल केंदरों में लोगों को एकी स्थान पर जनम पंजी करन मृत्यू पंजी करन भूमी दस्तावेज प्रिक्षा परिनाम जन्दन योजना बीमा वो बैंक संबंदी सेवाएं उपलाब्ध हो सकेंगी इसके अलावा डिजि लोकर के स्विधा से लोग आपने जरूरी दस्तावेजों को जरूरत पढ़ने पर कहीं भी निकलवा सकते हैं उन्होंने कहा कि बदलते परिवेश के साथ डिजिटल इंडिया बहुत ही जरूरी है डिजिटल इंडिया के लिए आज एक स्पेशल प्रोग्राम डिप्टि कमिशनर की तरफ से ग्रॉंडा में नगरपालिका के इस केंपश में आयोजित किया गया किस तरीके से केशलेस इंडिया की तरफ बढ़ा जाए सभी मेंबर्स को स्टाफ को और जो बार से आयोए साथी थे उन सब को इस टीम ने लगु नाटिका के माध्धम से गेच संगीत के माध्धम से इस केशलेस इंडिया के बारे में पुरी जानकारी दी और ये बताया कि आप इस पर किस तरीके से आगे बढ़ सकते हैं अपने बिल, अपने अधार कार्ड, अपने जनम मिर्ट्यू प्रमान पत्तर आदी सभी कारिया है इसके माध्यम से आप कैसे कर पाएंगे, कैसे ये संभव पाएगा उसके बारे में पूरी जानकारी इन सातियों में दी वही नगरपाली का प्रधान सुभास कुट्ता ने भारत सरकार के इस परचादत अभियान का स्वागत करते हुए कहा कि डिजिटल इंडिया समय की मांग है आज हर यूवा के पास एंडिरोइड मोबाइल फोन है जिसमें मौजूद फिच्चर से वह हरकाम फोन पर ही कर सकता है लेकिन जागरूपता के अभाव में वह डिजिटल नहीं हो पा रहा है परचार रती उवाव को डिजिटल इंडिया से जोड़ने के लिए बहुत ही कारकार साथित होगा अब देखने ये होगा कि लोगों पर इस परचार यात्रा का क्या असर होता है गुरोंडा से परवीन कोशिक समचार एक्स्प्रेस